नमस्कार, हम बात कर रहे हैं राहु के बारे में। राहु जो हमारे जीवन में अचानक एक्सीडेंट, अचानक बीमारी, बीमारी का ऐसा होना कि आप टेस्ट पे टेस्ट करवाते जाएं मगर, मगर बीमारी समझ में ना आए, उसका रीज़न समझ में ना आए। और कई बार ऐसा होता है कि हम लोग इस चीज़ को लेके बड़े कंफ्यूज रहते हैं, या बहुत सारे लोगों से जब बात होती है तो पता लगता है कि हमने बहुत सारे डॉक्टर्स को दिखा लिया मगर बीमारी क्या है समझ में नहीं आ रही। तो इस तरह की जो बीमारी है वो राहु देता है। तो हमारे लाखों रुपए खर्च हो जाते हैं मगर फिर भी ठीक नहीं हो पाते। सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह है कि पैसा तो खर्च हो ही गया मगर उसके बाद भी आराम नहीं आया। अचानक एक्सीडेंट कि जब योग कुंडली में ये बना देता है या इसको अगर आपने खराब कर लिया तो ये अचानक एक्सीडेंट करा देगा। थाने, पुलिस, कचहरी, लड़ाई झगड़े, ये सब जीवन में, अस्पताल, बीमारी, मेंटल स्ट्रेस, क्योंकि जेल खाना, दवा खाना, पागल खाना, ये सब राहु के लिए यूज किया गया है। इन सब के पीछे राहु काम करता है। तो हमें राहु को समझना और उसको ठीक रखना बहुत जरूरी है। और अगर इसको ठीक कर लिया जाए तो ये राहु जीवन में आपकी सभी इच्छाओं की पूर्ति अकेले करने में सक्षम है। किसी और प्लेनेट को ठीक रखने की इतनी आवश्यकता नहीं जितना राहु अकेला काम कर जाएगा। यानी कि क्योंकि राहु क्या है, हाथी, तो हाथी मेरे साथी वाली कहावत है। तो राहु को अगर आपने समझ लिया और उसको ठीक रख लिया, अब ठीक रखा कैसे जाए इस बात को लेके बड़ा कंफ्यूजन रहता है। नॉर्मली हम लोग देखते हैं कि बहुत सारी रेमेडीज हमें एडवाइस की जाती है, मगर एक बात हमेशा समझ लीजिए कि रेमेडीज जो है वो हमेशा वर्षफल के अनुसार की जाएगी। और वर्षफल क्या होता है, वो आपका नया साल होता है, यानी कि जो आपके जन्मदिन से स्टार्ट होता है और अगला जन्मदिन आने तक चलता है। तो हम लोग को अपने नए साल को हमेशा समझना चाहिए कि कौन सा प्लैनेट हमारे कुंडली में इस वर्ष पॉजिटिव या नेगेटिव रिजल्ट देने वाला है, और उसको साल की स्टार्टिंग में यानी कि अपने जन्मदिन से 20, 25, 30 दिन पहले एनालाइज करना, किसकी रेमेडी करनी है, क्या प्रिकॉशन फॉलो करनी है, केवल इन दो चार चीज़ों को अगर आपने समझ लिया और फोकस कर लिया तो आप समझ जाएंगे कि इस साल में आपको किस तरह के गेन्स मिलने वाले हैं, किस तरह की इस बार यात्राएं होने वाली हैं, क्या कुछ होने वाला है, आप बहुत ईजिली एनालाइज कर सकते हैं। तो राहु अगर आपने शुभ कर लिया तो ये जीवन में हम लोग आज के समय में बहुत ज़्यादा शेयर मार्केट, गैम्बलिंग, इन सब चीज़ों के पीछे भी आकर्षित रहते हैं क्योंकि जल्दी लाभ पाना चाहते हैं। अब जल्दी लाभ पाने के लिए सिंपल सी बात है कि अचानक धन की प्राप्ति हो और वो अचानक धन की प्राप्ति राहु ही कराएगा। तो इन सब चीज़ों में भी राहु का इम्पोर्टेंट रोल रहता है। अगर आप इन सब चीज़ों में भी इंटरेस्टेड हैं तो राहु को तो हर हिसाब से ठीक रखना जरूरी है, क्योंकि गेन के साथ साथ अगर खराब हुआ तो पहले वाले रिजल्ट जो नेगेटिव बताए हैं, और अगर ठीक हुआ तो आपको बहुत अच्छे पॉजिटिव रिजल्ट देगा। अब लास्ट वीडियो में हमने वर्षफल का टॉपिक स्टार्ट किया और हमने काफ़ी डिटेल में बात करने की कोशिश की। अब पर्टिकुलर अलग अलग हाउसेस पे पहले वीडियो बनाने का प्लान किया था, मगर वो बहुत लंबा कॉन्सेप्ट हो जाता। तो यहाँ पर हमने कोशिश किया कि एक ही वीडियो के अंदर ट्वेल्व हाउसेस को कवर किया जाए, मगर लास्ट जो हमने बात करी तो उसमें आपका राहु फ़र्स्ट से लेकर सिक्स हाउस तक के बारे में बात करी, क्योंकि 20-25 मिनट का वीडियो लगभग हो गया था। तो आज हम बात करेंगे राहु सेवेंथ हाउस से लेकर ट्वेल्थ हाउस तक के बारे में। यहाँ पर एक बात ध्यान रखिएगा, seventh house, eighth house, ninth house, eleventh house, twelfth house, इन हाउसेज में राहु काफी ज्यादा अशुभ माना गया है। और लास्ट वीडियो में आपको ये भी बताया था कि राहु नॉर्मली जो उसके बेस्ट हाउसेज हैं वो थर्ड और सिक्स हैं, बाकी जो अदर हाउसेज हैं, सेकंड हाउस है या फर्स्ट हाउस है या फोर्थ हाउस में, इसका रिजल्ट डिपेंड करता है अदर प्लैनेट्स की पोजीशन पर। यहाँ भी अच्छे रिजल्ट देता है, मगर सात से लेकर बारह में भी जरूरी नहीं है कि आपको खराब रिजल्ट ही दे, आप इसके शुभ परिणाम भी प्राप्त कर सकते हैं। तो बात करते हैं कि आपके वर्ष फल में राहु जब सेवेंथ हाउस में आएगा तो किस प्रकार के रिजल्ट देगा। देखिए, सेवेंथ हाउस में जब राहु आएगा, अगर ये शुभ हुआ, अब शुभ हुआ या नहीं हुआ इसको कैसे आइडेंटिफाई करेंगे। सेवेंथ हाउस के जो कारक हैं वो मरकरी हैं कालपुरुष कुंडली के हिसाब से, मरकरी मीन्स बुध। अब बुध कुंडली में अगर अच्छा है तो राहु ज्यादा खराब रिजल्ट नहीं देगा, चाहे कितने भी खराब हाउसेस में क्यों ना प्लेस्ड हों। दूसरा, राहु की अपनी क्या रेमेडी करनी है उसको भी समझेंगे। तो आर्थिक रूप से अगर शुभ स्थिति में हुआ तो आर्थिक रूप से व्यापार के लिए उत्तम, सरकार से लाभ, लड़ाई झगड़े विवाद इत्यादि में विजय। उस वर्ष आपको कैरियर के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो यहाँ पर कैरियर के अंदर ये ग्रोथ देगा, व्यापार में ग्रोथ देगा और सरकार से, गवर्नमेंट से लाभ, सरकारी लोगों से लाभ की प्राप्ति, और किसी प्रकार का अगर आपका कोई डिस्प्यूट चल रहा है तो उस साल आपके विजय प्राप्ति के योग बने हुए हैं। अब यहीं पे अगर ये राहु बैड स्थिति में हुआ, यानी कि मरकरी कुंडली के अंदर खराब स्थिति में हुआ, अपने किसी भी हाउस में बैठ के, मरकरी का टॉपिक आएगा अभी दो चार दिन में, तो उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। तो मरकरी अगर कुंडली में खराब हुआ उस वर्ष फल में, तब व्यापार की यात्राएं, व्यर्थ की यात्राएं, यानी कि अननेसेसरी ट्रैवल, मैरिड लाइफ में ट्रबल, पत्नी या लाइफ पार्टनर, अगर लड़की की कुंडली में है तो लाइफ पार्टनर पति पत्नी में से कोई भी हो सकता है, डिपेंड करता है। अगर लड़की कुंडली में तो पत्नी, और पत्नी की लड़की कुंडली में तो पति। तो लाइफ पार्टनर से झगड़ा, लाइफ पार्टनर के हेल्थ इशू, बीमारी, और इसके अलावा आपके व्यापार के अंदर भी नुकसान, अचानक लॉसेस वगैरह की स्थिति का सामना करना पड़ेगा। हालाँकि सेवेंथ हाउस में राहु अगर आपके बर्थ चार्ट में प्लेस्ड है, अगर आपकी लगन कुंडली में सेवेंथ हाउस में राहु है, तो ऐसे में ये मैरिड लाइफ में ट्रबल जरूर क्रिएट करता है। पत्नी के साथ या लाइफ पार्टनर के साथ झगड़ा, और कई बार दो विवाह के योग भी बना देता है, या कई बार मैंने देखा है कि तीन से चार विवाह भी ऐसे जातक के हुए हैं। तो राहु जो है जब सेवेंथ हाउस में होगा तो ऐसा व्यक्ति एक बात तय है कि अपना कैरियर किसी जॉब से स्टार्ट करेगा और फाइनली वो बिजनेस में शिफ्ट होगा। और आप इस बात को चेक कीजिएगा, बीस तीस कुंडली अपने पास रखिए ताकि आपको जो बातें बताई जा रही हैं उसमें मैच करके देखिए, वर्षफल के अनुसार मैच कीजिए। कुछ आपको पीछे जो हंड्रेड परसेंट ट्रू फैक्ट बताए थे उनके ब्याह पर वो चेक कीजिए, आपको सभी चीजें मैच करती हंड्रेड वन परसेंट मिलेंगी। इससे आपको एक कॉन्फिडेंस आएगा। दूसरा, आप ये समझ जाएँगे कि आने वाले जो वर्ष हैं उसको मुझे कैसे चेक करना है कि उस साल मेरा कौन सा प्लेनेट कहाँ जा रहा है। हालाँकि ये वर्षफल का टॉपिक जब कंप्लीट हो जाएगा तो आपको मैं डिटेल में समझाऊँगा कि एक चार्ट को कैसे एनालाइज भी करना है, साथ ही आप कैसे चेक करें कि आपका राहु इस वर्षफल में अच्छा है, इस अगले साल कैसी पोजीशन में होगा, उससे अगले साल कैसी पोजीशन में होगा। पाँच मिनट के अंदर आप चेक कर पाएँगे। जब ये चेक कर लेंगे तो आप अपना पाँच साल का, दस साल का एक पोर्टफोलियो तैयार कर लेंगे कि ये साल मेरे इस, इस प्रकार जाने वाले हैं, तो इन सालों को मुझे किस तरह से प्लान करना है, किस तरह से मैनेज करना है और कैसे अशुभ स्थिति से बचाव करना है, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट ये है। तो यहाँ पर सेवेंथ हाउस में जब राहु होंगे तो देखिए यहाँ पर दो तीन रेमेडी मैं एडवाइस करता हूँ कि एक सात नारियल जल प्रवाह करने वाली, मगर वो डिपेंड करता है वर्ष फल में अदर प्लैनेट्स की पोजीशन पर, तो इसलिए वो रेमेडी मैं आपको यहाँ पे एडवाइस नहीं करूँगा। मगर एक जनरल रेमेडी आप क्या फॉलो कर सकते हैं, एक कम से कम टेन ग्राम की सिल्वर की छोटी सी ब्रिक लेकर अपने घर में अवश्य रख लें मंडे के दिन। दूसरा, अपने ससुराल वालों से संबंध अच्छे बना के रखें, पत्नी के साथ भी संबंध अच्छे बना के रखें। दूसरा, आपने किसी से बिना बात पे झगड़ा नहीं करना है, आपने इन चीजों को अवॉइड करना है और आपने डॉग नहीं पालना है उस साल विशेषकर। पहले से रखा हुआ है कोई बात नहीं, मगर उस साल डॉग खरीद के ना लेके आए। ब्लू कलर, ब्लू कलर राहु का है, उस साल अवॉइड करना है। अपनी लाइफ पार्टनर को मोबाइल गिफ्ट नहीं करना है, स्पेशली that year जब सेवेंथ हाउस में राहु आएँगे। तो इन बातों को आप ध्यान रखेंगे तो राहु के जो पॉजिटिव, क्योंकि यहाँ पर पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों तरह के रिजल्ट देगा, तो पॉजिटिव रिजल्ट ही आपको मिलेंगे, फिर नेगेटिव रिजल्ट को आप सेव कर पाएँगे। अब बात करते हैं राहु एट्थ हाउस। एट्थ हाउस के अंदर राहु काफी ज्यादा खराब माने गए हैं। एट्थ हाउस में जब राहु आपके लगन चार्ट में होता है तो ये तय है कि या तो जेल योग बनाएगा या विदेश योग बनाएगा, या तो आपको ये विदेश भेज देगा अगर शुभ स्थिति में हुआ, खराब हुआ तो जेल की यात्रा करा देगा। राहु एट्थ हाउस में जब होंगे, स्पेशली वर्षफल में आएँगे, तो यहाँ पर अचानक बीमारी, अचानक एक्सीडेंट, अचानक आपके कोर्ट कचहरी, अस्पताल के योग कुंडली में बना देंगे। अब अगर यहाँ पर शुभ स्थिति में हुए तो सभी सुख सुविधाओं की प्राप्ति, परिवार, जायदाद, प्रॉपर्टी के मैटर को चल रहे हैं उससे भी लाभ की प्राप्ति के योग ये उस वर्ष बना देंगे। तो देखिए, कोई भी प्लानेट, एक बात हमेशा समझ लीजिए, कोई भी प्लानेट चाहे लगन कुंडली में हो या वर्षफल में हो, वो पॉजिटिव या नेगेटिव किसी भी कंडीशन में हो सकता है। ये जरूरी नहीं है कि उसका हाउस खराब है तो वहां पे वो खराब फल ही देगा और इस घर में शुभ है तो शुभ फल ही परिणाम ही देगा। कोई भी प्लानेट हो नाइन के नाइन में से, तो ये दिमाग से बात निकाल दीजिए कि आपका मून अगर कहीं अच्छी जगह बैठा है या बृहस्पति अच्छी जगह बैठा है तो आप खुश होते रहे कि नहीं मेरा तो बृहस्पति बहुत अच्छा है, और अगर कहीं खराब बैठा है तो एक दिमाग में बिठा लें कि नहीं मेरा तो बृहस्पति बहुत खराब है। ऐसा नहीं है, डिपेंड करता है कि अदर प्लैनेट्स की पोजीशन पर। ये हमने पहले की जो वीडियोस बनाई हैं वहां पर आपको पूरा डिटेल में समझा रखा है कि आपका बृहस्पति है, राहु है या कोई भी प्लैनेट्स है, वो कुंडली के किसी भी हाउस में है तो वहां पर हमने शुभ और अशुभ दोनों स्थितियों की हमेशा बात करी है और कैसे उनको ठीक रखना है। इसी प्रकार आप वर्षफल में भी वो रूल अप्लाई कर सकते हैं कि राहु आपका एट्थ हाउस में है, वर्षफल में आ रहा है, तो आपने एट्थ हाउस राहु की वीडियो जाके चेक कर लेनी है और उसको ये देखना है कि एट्थ हाउस में राहु के समय आपको कौन कौन से कॉम्बिनेशन बताए गए थे, जिससे कि आप ये चेक कर सकें कि आपका राहु शुभ है या अशुभ है। तो उन्हीं रूल्स के अकॉर्डिंग आपने वर्षफल में चेक कर लेना है, तो आप समझ जाएँगे कि इस साल ये हमें किस प्रकार के रिजल्ट देने वाला है। बात करते हैं राहु नाइन्थ हाउस की। अब यहाँ पर सॉरी एट्थ हाउस की। अब एट्थ हाउस में जब राहु होगा तो यहाँ पर कैरियर के अंदर बदलाव देगा। अगर खराब स्थिति हुआ, यानी कि आप अगर कोई नौकरी करते हैं तो उसमें चेंज आएगा, व्यापार करते हैं तो उसके अंदर कुछ ना कुछ परिवर्तन आ सकता है, एक्सीडेंट करा देगा, बीमारी दे देगा। पानी की टंकियां आपकी उस साल अगर खराब स्थिति में हुआ तो अक्सर बार बार खराब हो गया, उनमें लीकेज जल्दी देखने को मिलेंगी। अगर आपको ये सिम्टम्स दिखाई दे रहे हैं तो आप समझ जाइए कि ये राहु इस साल हमें खराब रिजल्ट देने वाला है, तो उसके लिए आपको अलर्ट होना है और प्रॉपर उसके अकॉर्डिंग रेमेडीज परफॉर्म कर लेनी है।
तीसरा, ऐसे व्यक्ति को जिसके लगन कुंडली में हो या वर्ष फल में भी आ जाए राहु एट्थ हाउस में, तो रेड कलर के अंडरगारमेंट्स हमेशा इस्तेमाल करने चाहिए, ब्लू ब्लैक को अवॉइड करना चाहिए। सिल्वर पीस, चांदी का चकोर टुकड़ा, इनको अपनी पॉकेट में हमेशा ही रखना चाहिए। लगन कुंडली में है तो हमेशा, वर्षफल में है तो उस साल अवश्य रख लें और वर्षफल की स्टार्टिंग में ही रख लें, यानी कि वर्षफल स्टार्ट होने वाला है उससे 10-5 दिन पहले ही आप चेक कर लें कि आपके वर्षफल में ये एट्थ हाउस में आ रहा है तो उसको रख लें। राहु नाइन्थ हाउस, अब नाइन्थ हाउस में जब राहु आएंगे तो यहाँ पर बृहस्पति का घर है, इस घर में जब राहु आएंगे तो राहु क्या है, मोबाइल, और बृहस्पति क्या है, धर्मा धर्म। तो यहाँ पर ऐसा जातक उस वर्ष मोबाइल में धार्मिक गाने ज्यादा सुनेगा। अब धार्मिक गाने आपका सूफी कव्वाली वगैरह या और किसी प्रकार के भी हो सकते हैं, तो किसी प्रकार के धार्मिक गाने सुनना, मोबाइल में रोजाना स्टेटस भगवान का या किसी गुरु महाराज का लगा लेना, DP, caller tune, ringing tune, तो ये सारे के सारे सिम्टम्स यहाँ पर उस वर्ष आपको दिखाई देंगे जब राहु नाइन्थ हाउस में आएंगे। तो आपने उन सब कामों को अवॉइड करना है। टेडी बियर या सॉफ्ट टॉय, टेडी बियर या सॉफ्ट टॉय कोई ना कोई उस वर्ष या तो आप खरीद कर लाएंगे या उस वर्ष घर पे आएगा, ये तय है। तो जब आप इस बात को समझ जाएंगे कि मुझे इस वर्ष टेडी बियर सॉफ्ट टॉय नहीं लेना है, क्योंकि जो काम नहीं करने होते हैं वो उस वर्ष अवश्य होते हैं, और जब ये होंगे उसके बाद परेशानी आएगी, इस बात को नोट कीजिएगा। मगर हमारा ध्यान जाता नहीं है क्योंकि हमें पता ही नहीं होता कि इसके पीछे के कारण ये भी हो सकते हैं। तो आपने टेडी बियर सॉफ्टवेयर ना किसी गिफ्ट लेने हैं और ना ही खरीदने हैं उस पर्टिकुलर ईयर में। अब राहु नाइन्थ हाउस में आएंगे और अगर शुभ स्थिति में हुए, तब शुभ स्थिति में कब होंगे? जब बृहस्पति कुंडली में स्ट्रॉन्ग पोजीशन में होंगे, क्योंकि एक रूल ये भी है कि जो प्लेनेट जिस हाउस में बैठा हो उसके कारक और कारक और मालिक, ऑनर जो होता है उस हाउस का, वो जब अच्छी स्थिति में होते हैं तो उस घर में बैठा प्लेनेट निश्चित तौर पर शुभ परिणाम देता है। हालांकि इसके अलावा कुछ रूल और भी है, मगर एक रूल ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट काम करता है। दूसरा, राहु नाइन्थ हाउस में आएंगे तब लाभ की स्थिति में अगर हुए, शुभ की स्थिति में हुए, तो क्या अचानक लाभ प्राप्ति के योग सडन गेन देंगे, विदेश की यात्रा के योग उस वर्ष बना देंगे, धार्मिक यात्रा भी कोई ना कोई आपकी अवश्य होगी, सरकार व सरकारी लोगों से आपको लाभ अवश्य प्राप्त होगा। भूमि, भवन, वाहन के बारे में अगर आप कुछ सोच रहे हैं खरीदने की या किसी और प्रकार का कोई प्लानिंग चल रही है तो वो आपकी इच्छा की पूर्ति भी उस वर्ष अवश्य हो जाएगी।
अब अगर यहाँ पर ये खराब स्थिति में हुए तो बृहस्पति क्या है, हमारे बुजुर्ग, तो यहाँ पर आपके बाप दादा, अगर दादा है तो दादा को कष्ट, दादा नहीं है तो पिता को कष्ट की स्थिति का सामना उस वर्ष करना पड़ेगा। उनके हेल्थ इशू या उनके फाइनेंशियल इशू वगैरह अवश्य उस वर्ष आएंगे। सरकार से हानि, गवर्नमेंट से लॉस, कोई ना कोई नोटिस वगैरह या किसी प्रकार की परेशानी देखने को मिलेगी, क्योंकि राहु क्या करेंगे, जब खराब स्थिति में होंगे तो किसी न किसी प्रकार का विवाद करा देंगे, भाषा खराब कर देंगे, लड़ाई झगड़ा करा देंगे, थाना, कोर्ट, कचहरी, पुलिस इत्यादि के योग कुंडली में बना देंगे। तो सरकार से हानि, विरोध, प्रॉब्लम इन मैरिड लाइफ, ये सारी स्थिति आपको उस वर्ष देखने को मिलेंगी। बात करते हैं टेंथ हाउस। अब टेंथ हाउस में जब राहु आएंगे तब तो टेंथ हाउस में देखिए कोई भी प्लैनेट जब आता है तो उसका रिजल्ट आपको सैटर्न की पोजीशन के अकॉर्डिंग ही मिलेगा। सैटर्न, क्योंकि कालपुरुष कुंडली के हिसाब से सैटर्न जो है इस घर का ऑनर है, तो यहाँ पर कोई भी प्लैनेट आ जाए एक्स वाई जेड, सैटर्न को आपको चेक करना पड़ेगा कि सैटर्न कुंडली में कहाँ प्लेस्ड है और आपको सैटर्न की रेमेडी जरूर करनी है। जब सैटर्न की रेमेडी करेंगे तो 50% से ज्यादा इसका रिजल्ट अपने आप ही ठीक हो जाएंगे। साथ ही राहु जब टेंथ हाउस में आएंगे तो क्या करेंगे, समाज, समाज लोगों में यश, मान, प्रतिष्ठा की प्राप्ति, राजनीतिक क्षेत्र में लाभ। उस वक्त अगर आप कोई चुनाव लड़ रहे हैं और राहु टेंथ हाउस में आए हुए हैं, उनको शुभ रख लिया तो विजय भी अवश्य करा देंगे। साथ ही व्यर्थ यात्राएं बहुत कराएंगे उस वर्ष, मगर अगर खराब स्थिति में हुए तो इसके अपोजिट रिजल्ट मिलेंगे, यानी कि परिवार के लोगों से, समाज के लोगों से, आपको जनता से विरोधाभास की स्थिति का सामना करना पड़ेगा, विरोध का सामना करना पड़ेगा, शत्रु से हानि, कानूनी विवाद, ये सारी समस्याएं रहेंगी। अब टेंथ हाउस में जब राहु आएंगे तो सबसे पहले आपको सैटर्न को चेक करना है और सैटर्न के अकॉर्डिंग उसकी रेमेडी परफॉर्म कर लेनी है। दूसरा, जब राहु टेंथ हाउस में आएंगे तो एक सबसे इंपॉर्टेंट कि आपने अपने सर को खुला नहीं रखना है, यानी कि सर पर कोई ना कोई कैप इत्यादि पहन कर रखनी है, और कैप भी कैसे, ब्लू या ब्लैक कलर की नहीं, रेड वाइट, रेड वाइट के कॉम्बिनेशन में इस तरह की कैप का इस्तेमाल करें तो ये राहु यहाँ पर कंट्रोल में रहेगा और शुभ परिणाम देगा। तीसरा, अगर आपको ये लगता है कि आपका राहु टेंथ हाउस में है और काफी खराब पोजीशन में है, अब खराब पोजीशन में कैसे होगा, जब राहु के अपोजिट इसके एंटी प्लैनेट्स आके बैठ जाएं तो यहाँ पर इस पर जब दृष्टि डालेंगे तो इसको खराब करेंगे। दूसरा, सैटर्न अगर कुंडली में कहीं खराब स्थिति में हुआ, जैसे आपका एट्थ हाउस है, सिक्स्थ हाउस है, किसी भी हाउस में हुआ सैटर्न, मगर अगर खराब स्थिति में हुआ, खराब स्थिति को चेक करने का सिंपल रूल आपको बता दिया है कि सैटर्न या कोई भी प्लैनेट किसी भी हाउस में होगा तो उस हाउस के पर्टिकुलर वीडियो में जाके आप एकदम चेक कर लेंगे 10-15 मिनट के अंदर वीडियो में कि आपके कौन सा रूल अप्लाई हो रहा है उस वर्ष, वो आपका पॉजिटिव या नेगेटिव है, और उसके रेमेडी जब परफॉर्म कर लेंगे तो ये राहु आपको एक्सट्रीमली गुड रिजल्ट देना स्टार्ट कर देगा।
और गुड रिजल्ट आपको बताई दी है कि आपके कैरियर के अंदर जबरदस्त ग्रोथ दे देगा, सडन ग्रोथ देगा, नौकरी में है तो प्रमोशन वगैरह करा देगा। अगर यहाँ पर ये ज्यादा खराब स्थिति में हो तो फिर आप एक रेमेडीज क्या कर सकते हैं, किसी लाल कपड़े में, लाल कपड़े में जौ डालकर उसको किसी अंधेरी जगह, अब जैसे आपके घर में कोई अंधेरी कोठरी वगैरह है, कोई स्टोर रूम वगैरह है, तो वहां पर उसको किसी वजनदार चीज के नीचे दबा के रख दें, तो उससे ये राहु उस वर्ष जो खराब स्थिति में था शांत रहेगा, आपको अपने नेगेटिव रिजल्ट नहीं देगा। इलेवेंथ हाउस की बात करते हैं तो देखिए इलेवेंथ हाउस और ट्वेल्थ हाउस काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हाउस है जब हम राहु की बात करते हैं। और सबसे important eleventh house, eleventh house को लेके बहुत ज्यादा कंफ्यूजन रहते हैं। जब हम वैदिक एस्ट्रोलॉजी की बात करते हैं तो वैदिक एस्ट्रोलॉजी के अंदर तीन, छः, ग्यारह इन हाउसेज में राहु को बहुत अच्छा बताया गया है। पहले कभी मैं भी जो है राहु को बहुत अच्छा ही समझता था कि इलेवेंथ हाउस राहु है, this will give excellently good result. मगर इलेवेंथ हाउस के राहु के जब रिजल्ट हमने चेक किए तो बहुत सारे चार्ट में तो यहाँ पर नेगेटिव रिजल्ट आए। अब वो नेगेटिव रिजल्ट क्यों आए, उसके लॉजिक को जब Lal Kitab ने एक्सप्लेन किया तो बात समझ में आई। कालपुरुष कुंडली के हिसाब से हमारा इलेवेंथ हाउस जो है <clears throat> वो ग्यारह नंबर की राशि आती है कुंभ राशि। यहाँ पर शनि इस घर के मालिक हैं और बृहस्पति कारक हैं। शनि का इलेवेंथ हाउस पे कंट्रोल ज्यादा रहता है बृहस्पति के कंपेरेटिवली, शनि ज्यादा कंट्रोल करते हैं। राहु जो हैं वो शनि के मित्र हैं और बृहस्पति के एनिमी हैं। यहाँ पर राहु शनि के साथ, शनि का सपोर्ट लेके बृहस्पति को खराब करते हैं। तो इलेवेंथ हाउस के राहु के लिए Lal Kitab में क्या कोटेशन लिखी गई है, पिता को गोली मारे। अब बेसिकली पिता का बृहस्पति से क्या मतलब है कि हमारे घर के जो बुजुर्ग हैं, बुजुर्ग के अंदर पिता भी हैं, दादा भी हैं, इन सबको बृहस्पति माना गया है। तो पिता को गोली मारे तो इलेवेंथ हाउस में अगर राहु अशुभ स्थिति में है, उसके सिम्टम्स बताए गए हैं कि यहाँ पर अगर ये कंडीशन है तो that means कि आपका राहु खराब है, और अगर ये सिम्टम्स नहीं है तो यहाँ पर आप अपने राहु को ठीक मान के चल सकते हैं और वो इन इन सालों में आपको ये पॉजिटिव रिजल्ट देगा। तो इलेवेंथ हाउस के राहु की जब हमने वीडियो बनाई थी तब उसमें इन चीजों को डिटेल में क्लियर किया था। अब इलेवेंथ हाउस में जब वर्षफल में आएंगे तो बृहस्पति को तो कहीं ना कहीं ये डैमेज करेंगे करेंगे। अब बृहस्पति को जब डैमेज करेंगे तो यहाँ पर बहुत सारी चीजें खराब हो जाएंगी, मगर बृहस्पति अगर कुंडली में अच्छी पोजीशन में हुए या उस वर्ष आपने समय रहते उस बृहस्पति को कंट्रोल कर लिया, डैमेज नहीं होने दिया, तो ये राहु आपको एक्सट्रीमली गुड रिजल्ट देंगे।
किस तरह का देंगे? देखिए, यहाँ पर शत्रुओं पर विजय, शत्रुओं पर विजय व नए लोगों से मित्रता, सोशल कनेक्शन, सोशल कनेक्शन, क्योंकि सोशल कनेक्शन भी जो है वो इलेवेंथ हाउस से देखे जाते हैं। राहु इलेवेंथ हाउस में अगर बर्थ चार्ट में है तो ऐसे व्यक्ति सोशल मीडिया के थ्रू अच्छा खासा लाभ प्राप्त कर सकता है, क्योंकि जो प्लेनेट आपको कह रहे होते हैं कि आप ये वाला काम कीजिए तो आपको ज़्यादा लाभ मिलेगा, और जब आप वो काम पकड़ लेते हैं तो वो आपको निश्चित तौर पर काफ़ी ज़्यादा ग्रोथ देते हैं। तो यहाँ पर इलेवेंथ हाउस में राहु के समय ऐसा व्यक्ति जो है <clears throat> सोशल कनेक्शन के थ्रू अच्छा खासा नाम, इज्जत, शोहरत, पैसा कमाता है। <clears throat> सोशल मीडिया जैसे यूट्यूब वगैरह या फेसबुक, इस तरह की चीज़ों से भी उसको सक्सेस मिलती है। इच्छाओं की पूर्ति, क्योंकि इलेवेंथ हाउस क्या है, हमारी इच्छाओं की पूर्ति का। तो इलेवेंथ हाउस में राहु जब बैठ जाएंगे, पॉजिटिव होंगे, तो सडन, यानी कि हम किसी चीज के बारे में बहुत लंबे समय तक हमारे मन में कोई बात है, किसी से कह नहीं रहे, सोच रहे हैं कि काश ऐसा होता, तो उस तरह की जो हमारी इच्छाएं हैं वो हमें सडन प्राप्त होंगी, हो जाएंगी। आपको लगेगा कि अरे ये अचानक चीजें कैसे हो गई, तो राहु क्या करेंगे, अचानक उन इच्छाओं की पूर्ति करा देंगे। विदेश, फॉरेन कनेक्शन से लाभ, वहां पर आपकी मान प्रतिष्ठा बढ़ेगी। तो अगर ये पॉजिटिव हुए तो इस तरह का रिजल्ट देंगे, अगर खराब हुए तो सगे संबंधी, जो हमारे सगे संबंधित हैं, रिलेटिव रिलेटिव हैं, उनसे शत्रुता रहेगी, वो आपका विरोध करेंगे। कैरियर के अंदर अप्स एंड डाउन देखने को मिलेंगे, भाग्य साथ नहीं देगा क्योंकि बृहस्पति खराब करेंगे करेंगे, और राहु यहाँ पर जब खराब होंगे तो शनि को देखना पड़ेगा, शनि कुंडली में खराब है, बृहस्पति भी खराब है, तो राहु बहुत ज्यादा खराब रिजल्ट देगा। उस साल आपके फादर के हेल्थ इशू, फादर को कष्ट कोई ना कोई आएगा, तो इस साल आपको अपने फादर की टेक केयर करने की जरूरत होगी। तीसरा, पिता से मतभेद कराएंगे और मैरिड लाइफ में ट्रबल क्रिएट करेंगे। तो यहाँ पर इलेवेंथ हाउस के राहु को देखिए, हमारी सबसे इंपॉर्टेंट क्या है कि चीजों को समझना है कि अगर खराब है तो क्या रिजल्ट देंगे, अच्छे हैं तो क्या रिजल्ट देंगे, and the important thing is कि इसको ठीक कैसे रखना है उस वर्ष, क्योंकि रेमेडीज आप देख रहे हैं कि हर हाउसेस में जाके चेंज होती जाती हैं, तो इसलिए ही कोई भी पर्टिकुलर रेमेडी हमेशा के लिए काम नहीं करती, कुछ करती हैं मगर सारी काम नहीं करती हैं। तो जब आप इस कॉन्सेप्ट को पूरी तरह समझ जाते हैं तो आपको ये बात क्लियर हो जाती है कि भाई remedies just like a medicine, और इसका रिमोट कंट्रोल आपके हाथ में है। अब कौन सा बटन दबाना है, कैसे यूज करनी है, जहां ये दिमाग में सेट हो गया तो आपको लगेगा कि वाकई चीजें जो हैं वो सब कुछ आपके कंट्रोल में आ गई हैं, आप अपने हिसाब से सब चीजें प्लान कर रहे हैं, आपको पता है कि अब क्या होने वाला है, तो आपको फिर उस बात को लेकर परेशानी नहीं होगी, क्योंकि आपको पता है कि हाँ दो घंटे बाद ये बारिश आएगी, तो फिर ठीक है, पता है, छाता लेके निकल गए ना।
मगर आप ऐसे घूमते हुए निकल गए, अचानक बारिश आ गई, तो उससे क्या है, परेशानी आएगी। तो कहने का यह है कि जब हम पहले से एनालाइज कर लेंगे तो उससे चीज़ों को मैनेज कर पाएंगे और रिलैक्स होके लाइफ को एंजॉय करेंगे। इलेवेंथ हाउस में जब राहु वर्ष फल में आ जाए, ये आपको पता लग जाए कि नेक्स्ट ईयर आ रहा है, तो उससे पंद्रह बीस दिन पहले ही गले में गोल्ड चेन या पीला धागा डाल लीजिए। दूसरा, सफाई कर्मचारी जो आते हैं, सफाई कर्मचारी स्वीपर को कुछ पैसे सिक्कों के रूप में देते रहें। हर हफ्ते के अंदर बुधवार या शनिवार के दिन कुछ पैसे देते रहें और कुछ मिठाई वगैरह जो लाल रंग की या ऑरेंज कलर की है वो देते रहें तीज त्योहार पे, तो राहु आपको यहाँ पर परेशान नहीं करेंगे। तीसरा, बृहस्पति जहां बैठा हो उसके अकॉर्डिंग रेमेडी करें, तो इस राहु को जो नेगेटिव रिजल्ट देने वाला था आप उसको पॉजिटिव कर लेंगे। पॉजिटिव होगा तो और पॉजिटिव हो जाएगा, नेगेटिव होगा तो भी पॉजिटिव हो जाएगा। तो दोनों ही कंडीशन में हमने इसको ठीक रखना है। ट्वेल्थ हाउस, अब ट्वेल्थ हाउस के अंदर राहु इस घर के कारक भी हैं, मगर इस घर में सबसे ज्यादा खराब माने गए हैं। ट्वेल्थ हाउस के अंदर राहु जब होते हैं तो ऐसे जातक के साथ सबसे बड़ी समस्या क्या रहती है, जिसके लगन चार्ट में हो, इनको ब्लू कलर के कपड़े बहुत पसंद होते हैं। इनके घर में सब कुछ नीला ही मिलेगा। ये खुद भी जितने भी इनके 90% कपड़े हैं ब्लू मिलेंगे। इनके घर के अंदर जो आपका वॉल का पेंट है, बेडशीट है, कर्टन है, सब ब्लू ब्लू। तो यहाँ पर इनको ब्लू कलर अपनी लाइफ से हटा देना चाहिए, ब्लू कलर अपनी लाइफ से हटा देना चाहिए। तीसरा, इनको क्या करना चाहिए, एक लाल कपड़े की थैली में, यानी कि एक तो रेड कलर का इस्तेमाल, रेड कलर क्या है, मंगल का, रेड कलर का इस्तेमाल स्पेशली अपने बेडरूम में हमेशा ज्यादा करना चाहिए। अगर लगन चार्ट में वर्ष फल में है तो पर्टिकुलर उस ईयर अवश्य करें। और लाल स्क्वायर स्क्वायर शेप की एक थैली बना लें, नहीं बना सकते तो कोई लाल रंग का रुमाल ले लें, उसमें सौंफ डालें जो किचन में इस्तेमाल करते हैं, और उसको पोटली बनाकर अपने तकिए के नीचे रख के सोएं और ब्लू बेडशीट कर्टन वगैरह को अवॉइड करें। तो यहाँ पर इस राहु को कंट्रोल करने के लिए और भी बहुत सारी रेमेडीज हैं। अगर ट्वेल्थ हाउस में राहु हुआ और आपने इसको शुभ रख लिया तो ये वर्ष आपके अपने लिए और ससुराल वालों के लिए बहुत ज़्यादा भाग्यशाली साबित होगा। आपकी इच्छा अनुसार काफ़ी एक्सपेंसेस उस वर्ष देखने को मिलेंगे। अब एक्सपेंसेस होंगे कब? जब पैसा आएगा, यानी कि इनका सोर्स ऑफ इनकम की प्राप्ति होगी, क्योंकि धन आएगा तभी तो खर्च करेंगे, तो आपकी इच्छा अनुसार खर्चे होंगे। दूसरा, शुभ कार्यों पे, यानी कि तीसरा, मित्रों से सहयोग, समाज से सहयोग, हर तरह से ये वर्ष आपको काफी लाभ देने वाला है।
राहु ट्वेल्थ हाउस में अगर बर्थ चार्ट में है तो रात की नींद डिस्टर्ब रखता है। अगर वर्ष फल में आ जाए तो उस पर्टिकुलर ईयर में आप मेंटल स्ट्रेस और थोड़ा सा रात को जो है देर तक जागने की आदत आपको देखने को मिलेगी, या रात को बार बार नींद उचट जाएगी, इस तरह के सिम्टम्स आपको मिलेंगे। खराब स्थिति में हुआ तो किसी कार्य, आपके किसी गलत कार्य के कारण पूरा परिवार किसी संकट की स्थिति में आ सकता है उस वर्ष। दूसरा, व्यर्थ के खर्चे, अननेसेसरी टेंशन, <clears throat> नींद डिस्टर्ब, किसी सामान की चोरी होना, किसी व्यक्ति से बिना बात का झगड़ा होना और आपके एनिमी उस वर्ष आपको परेशान करेंगे, आप पे हावी रहेंगे। या किसी वाद विवाद अगर हो गया तो उसमें उन्हीं की विजय होगी, आपको हार का सामना करना पड़ेगा। तो यहाँ पर इस राहु के लिए जो अभी आपको दो तीन चीजें बताई हैं, वर्ष फल में आते साथ ही आप उसको समझ लें और उसके अकॉर्डिंग फॉलो कर लें। तो ये बेनिफिट होता है वर्षफल को समझने का कि आपको पहले से एनालाइज कर लेना है कि भाई ये इस साल आ रहा है, ये इस साल आ रहा है, ये इस साल आ रहा है, इस वर्ष में ये प्लांट्स यहाँ यहाँ मूव कर रहे हैं, इनके अकॉर्डिंग क्या प्रिकॉशन, क्या रेमेडी फॉलो करनी है, उसको अगर समझ लिया तो आप डेफिनेटली जो खराब कॉम्बिनेशन है उनको बैड रिजल्ट को कंट्रोल कर लेंगे और जो अच्छे हैं उनको इंक्रीज कर लेंगे। तीसरा, नेक्स्ट वीडियो में हम आपसे बात करने वाले हैं एक काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट कॉम्बिनेशन के बारे में। ये कॉम्बिनेशन जेल खाना, दवा खाना, पागल खाना, और जब वर्ष फल में ये आएगा तो 101% आपको इन चीज़ों का सामना करना पड़ेगा। लाइफ कितनी भी स्मूथ क्यों ना हो, आप कितने भी अच्छे काम क्यों ना करते हो, मगर जब उस वर्ष में ये कॉम्बिनेशन आएगा तो ये काम कराएगा ही कराएगा। और आपने कई बार देखा है कि अचानक ही हमारे जीवन में सब कुछ चलते चलते कुछ इस तरह की स्थिति बन जाती है कि थाने कचहरी के या अस्पताल में पूरा साल निकल जाता है। फैमिली में कोई बीमार हो गया, कोई ऐसी बीमारी आ गई, उसके चक्कर लगे जा रहे हैं, या किसी का एक्सीडेंट हो गया, कुछ भी हो गया, व्हाटएवर। तो इस कॉम्बिनेशन जब वर्षफल में आएगा तो हमें करना क्या है, और वर्षफल को समझने का, एस्ट्रोलॉजी को समझने का फायदा यही है कि आप अपने करंट सिचुएशन को ठीक रख सकें, आने वाले समय को एनालाइज कर सकें। That is astrology, इसके अलावा कुछ नहीं है। और इसको अगर समझ लिया तो आप एस्ट्रोलॉजी का यूज करना सीख जाएंगे, नहीं समझ पाए तो फिर कोई इसका फायदा नहीं है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।